फाइनल फिजिकल से पहले क्या खाना है, क्या हम कोई ग्लूकोज या मेडिसिन या इंजेक्शन ले सकते हैं। कोई बंदा आपसे निकल रहा है तो आपको खुश होना है, सोचना है कि जा तू सत्रह मिनट में आएगा, मैं तेईस मिनट में आऊँगा, तू भी पास मैं भी पास। हमारा ट्रैक कैसा है, क्योंकि अगर आप ट्रैक के बारे में पहले जान लोगे तो 99% आप फिजिकल आराम से निकाल लोगे। दूसरी बात देखो क्या होती है, हम गाँव के बंदे जब पहली पहली बार घर से निकलते हैं फिजिकल देने के लिए,
सामने दिख रहे लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएँ।
फाइनल फिजिकल से पहले क्या खाना है, क्या हम कोई ग्लूकोज या मेडिसिन या इंजेक्शन ले सकते हैं, फिजिकल के रात हमें क्या खाकर सोना है, कितने दिन पहले ग्राउंड में प्रैक्टिस करना छोड़ देना है और अपने बॉडी को फुल रेस्ट देना है। भैया मेरे तो पैरों में दर्द है, सीन पेन है, घुटने में दर्द है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं, मुझे 26 मिनट लग रहे हैं, 27 मिनट लग रहे हैं, 10 मिनट लग रहे हैं, 11 मिनट लग रहे हैं। आज का ये वीडियो फाइनल फिजिकल को लेकर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि रात के दिन हमारी क्या डाइट रहेगी, कितने घंटे की नींद रहेगी, कितने लीटर की पानी पीना है और रनिंग कैसे करनी है और फिजिकल के दिन किन किन बातों को अवॉइड करना है। साथ ही साथ आपको बताऊंगा कि इस गर्मी के मौसम में 24 अप्रैल से 8 मई के बीच अगर 12 बजे 2 बजे दोपहर में आपका रनिंग हो, उस समय आपको क्या करना है। तो फाइनल फिजिकल का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपको प्रैक्टिस के दौरान 26 मिनट 25 मिनट लगते हैं, 10 मिनट 9 मिनट लगते हैं, लेकिन फाइनल दिन आप 8 मिनट और 22 मिनट में आओगे, मैं लिखित में आपको देता हूं। तो चलो फिजिकल के इस इम्पोर्टेंट वीडियो को जल्दी से शुरू कर लेते हैं। देखो मुझे मालूम है कि समय बहुत ही कम बचा है और आपको फिजिकल की प्रैक्टिस करने का भी ज़्यादा समय नहीं मिला। मुझे मालूम है आपके एंकल में दर्द होंगे, घुटने में दर्द होंगे, कमर में दर्द होंगे, सिन पेन होंगे, थाई मसल्स होंगे। देखो अब कोई रास्ता नहीं बचा है, अब आपको प्रैक्टिस के दौरान मेडिसिन लेने ही पड़ेगी। बट मेडिसिन लेना कैसे है, तो आप डॉक्टर से मिल लो, उससे पेन किलर और कैल्शियम की टेबलेट ले लो। डॉक्टर से मिलकर लेना है, मेडिकल वाले के कहने पर नहीं लेना है। पेन किलर और कैल्शियम की टेबलेट। रात को सोते समय उस जगह की अच्छे से सरसों तेल को गर्म करके उसमें एक दो लहसुन डाल के उसकी मालिश करो, साथ ही साथ पूरे बॉडी को मालिश करो। देखो मेरे दोस्त, जब जंगल का शेर घायल हो जाता है तो वो और बेहतर शिकार करता है। तो अगर आपको दर्द है तो ट्रैक पर जाने के बाद आपको ये सोचना है कि Zero km वाले भैया ने बोला है कि जब शेर घायल होता है तो वो और बेहतर शिकार करता है। अगर मुझे दर्द है, मैं घायल हूँ, तो मैं 110% फिजिकल निकाल कर आऊँगा। और Ssc gd का फिजिकल बहुत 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 आसान है।
फाइनल दिन अगर आपने अपने माइंड को प्रेजेंस में रखा, अगर आपने शुरू में स्टार्टिंग में बहुत स्पीड नहीं दौड़ा, अगर कोई बंदा आपसे निकल रहा है तो आपको खुश होना है, सोचना है कि जा तू सत्रह मिनट में आएगा, मैं तेईस मिनट में आऊँगा, तू भी पास मैं भी पास, ये आर्मी की रैली है नहीं। तो इस तरह से अगर आप माइंड सेट रखोगे तो आपको ग्राउंड में अगर छब्बीस मिनट सत्ताईस मिनट लगते हैं या फिर आपको दस मिनट लगते हैं तो आप आराम से फिजिकल कर लोगे। सबसे पहली बात जो आती है कि हम जो अपना प्रैक्टिस है वो कब बंद करना है। सपोज आपकी अगर फिजिकल चौबीस अप्रैल को है तो बाईस अप्रैल को आप जाकर नॉर्मल ग्राउंड में नॉर्मल मॉर्निंग वॉक कर लेना और तेईस तारीख को फुल रेस्ट लेना। लेकिन अगर मेरा बात मानो, अगर आपको 24 अप्रैल की आपकी फिजिकल है तो 22 अप्रैल के दिन आप घर से निकल जाओ और 22 अप्रैल की रात होते होते आप फिजिकल सेंटर पहुंच जाओ। फिजिकल सेंटर के बाहर आपको पाँच सौ रुपये में ढेर सारे रूम मिल जाएंगे। पाँच सौ रुपया जीवन में आते रहेगा, वहाँ पर रूम ले लो और वहाँ फुल्ली रेस्ट करो। और फिजिकल देने के लिए अकेले भी मत जाओ, अपने दोस्त को साथ ले लो, अपने छोटे भाई को साथ ले लो, अपने बड़े भाई को साथ ले लो, अपने पिताजी को साथ ले लो तो और भी बेहतर होगा, क्योंकि अगर हमारे साथ कोई जाता है तो हमारा हिम्मत बना रहता है। और वहाँ अगर किसी डॉक्यूमेंट्स की कमी हो जाती है तो कोई घर से डॉक्यूमेंट्स लेकर आएगा और आपके पिताजी जाएंगे, आधे दूर में डॉक्यूमेंट्स लेकर वो आ भी जाएंगे, क्योंकि आपको चौबीस घंटे डॉक्यूमेंट्स का समय दिया जाता है। अगर आप तेईस तारीख को फिजिकल सेंटर के बाहर पहुंच जाते हो तो कोशिश करना है कि तेईस तारीख को ही हम ट्रैक के बारे में पता कर लें कि हमारा ट्रैक कैसा है, क्योंकि अगर आप ट्रैक के बारे में पहले जान लोगे तो निन्यानवे परसेंट आप फिजिकल आराम से निकाल लोगे। दूसरी बात देखो क्या होती है, हम गांव के बंदे जब पहली पहली बार घर से निकलते हैं फिजिकल देने के लिए तो जी करता है चिकन खा लें, मटन खा लें, मछली खा लें। मेरे दोस्त, यही चिकन, यही मटन, यही मछली आपका सबसे बड़ा दुश्मन है, क्योंकि फिजिकल के रात अगर आप चिकन मटन मछली खाओगे तो वो ठीक से डाइजेस्ट नहीं होगा, क्योंकि चिकन मटन मछली को डाइजेस्ट होने में चौबीस आवर का समय लगता है और सुबह आप ठीक से फ्रेश नहीं हो पाओगे। अब आपके मन में आया होगा तो भैया फिजिकल के ठीक रात वाले क्या खाएं, तो आपको अगर पालक का साग मिल जाए, बत्थू साग मिल जाए, मेथी पराठा मिल जाए, पालक पराठा मिल जाए, तो आपको साग खा लेना है। साग खाने से क्या होगा, सुबह जब आप फ्रेश होने के लिए जाओगे तो पोटी बिल्कुल ही क्लियर होगी। देखो आपको लग रहा होगा कि ये छोटी-छोटी बातें हैं, देखो बड़ी बातें सब जानते हैं, बट छोटी-छोटी ही बातें हमें सफलता दिला देती है। तो उस रात आपको साग खा लेना है। अगर रात में संभव हो तो एक गिलास दूध भी पी सकते हो, या अनार का जूस, या नारंगी का जूस, या संतरे का जूस पी सकते हो। लेकिन मेरा बात मानो कि जैसे आपने प्रैक्टिस करा है, प्रैक्टिस के दौरान आपने जो जो डाइट लेनी है सेम डाइट रखनी है, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं करनी है। कुछ भी मेडिसिन और टेबलेट लेने से लोग फिजिकल नहीं निकालते हैं।
अब आपने कभी अनार का जूस पिया नहीं और फिजिकल के रात दबा के तीन चार गिलास अनार का जूस पी लिया, आपका पेट खराब हो गया, लूज मोशन हो गया, तो कभी भी रिस्क नहीं लेना है। जिस दिन हमारा फाइनल फिजिकल होता है तो प्रैक्टिस के दरमियान हम जो खाए हैं, जैसे सोए हैं, उसी तरह से सोना है। बट मेरा एक बात याद रखना, जो ज़्यादा से ज़्यादा नींद लेगा फिजिकल वही निकालेगा। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि फिजिकल सेंटर के बाहर एक रूम ले लो, रूम में आप फुल्ली रेस्ट करो, जैसे ही समय मिले सो जाओ, जैसे ही समय मिले सो जाओ, जैसे ही समय मिले सो जाओ। और जब आप फिजिकल देने के लिए जाओगे तो अपने साथ एक पिट्ठू बैग, उसमें कुछ केले रख लेना, सेब रख लेना, कुछ अंगूर रख लेना, वाटर बोतल रख लेना, क्योंकि अगर आपकी रनिंग बारह बजे होती है तो उससे पहले आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है, क्योंकि पानी नहीं पियोगे तो आपकी एनर्जी क्या होगी, धीरे धीरे लो होगी। और सेब वगैरह खाते रहना है, केला पहले मत खाना, केला फिजिकल के बाद खाते हैं। अब जिनको चेस्ट की प्रॉब्लम है, जिनका चेस्ट छिहत्तर सतहत्तर है, तो देखो मेरे दोस्त आपके गुड लक पर भी डिपेंड होता है। कहीं कहीं ऑफिसर रहते हैं, अगर आपका चेस्ट कम होता है और ऑफिसर अगर आपको बोलते हैं कि तुम्हारा चेस्ट कम है, तो उनको बोलना है कि सर मैंने बहुत मेहनत करा है, और बहुत बार ऑफिसर आपको पास भी कर देते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि चलो मेरे जैसे गरीब घर का बंदा है, जब ट्रेनिंग करेगा, अच्छे से डाइट लेगा तो इसका चेस्ट बन जाएगा। बट किसी किसी फिजिकल सेंटर में अधिकारी उनासी को भी बाहर कर देते हैं, रिजेक्ट कर देते हैं। तो जिनका चेस्ट कम है वो जैसे ही रनिंग अपना कंप्लीट करोगे, पुशअप मारना शुरू कर देना। हर आधे घंटे में, हर चालीस मिनट में कम से कम बीस बीस पुशअप मारना। अगर आप पुशअप मारोगे तो ये दोनों आपका फुला हुआ रहेगा। तो आपने जान लिया कि फिजिकल के ठीक रात आपको हरी साग सब्जी खाना है, कोई जूस पीना है, और कोई अगर आपको बोलता है ना कि रिवाइटल टेबलेट ले लो, नाइस टेबलेट ले लो, ये सब टेबलेट कुछ भी नहीं करता है मेरे दोस्त, कुछ भी नहीं। आपके अंदर एक जिगरा होना चाहिए। फिर भी अगर आपके मन में डिप्रेस्ड हो या किसी टेबलेट के बारे में विशेष रूप से जानना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरी Instagram आईडी दी हुई है, यहाँ पर आप मेरे को डीएम करो, मैं आपके डीएम का पक्का रिप्लाई दूंगा। फिर भी आपके मन में फिजिकल से रिलेटेड किसी भी प्रकार के सवाल है तो कमेंट बॉक्स में आके कमेंट करो, मैं आपके हर सवालों का जवाब दूंगा। और मेडिकल डॉक्यूमेंटेशन की चिंता नहीं करना है। और फिजिकल सेंटर कभी भी बाइक से मत जाना, ट्रेन से जाना। सबसे अच्छा सफ़र ट्रेन का होता है, क्योंकि बाइक से जाओगे कहीं एक्सीडेंट कर गए तो जीवन भर पछताओगे। इवन अभी आप घर में भी बाइक मत चलाओ। तो मिलते हैं आपसे बहुत ही जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।